हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप आज मेरा किचें में खाना बनाने का मूड नहीं कर रहा तो सोचा कि कुछ आज चलो बाहिर बनाते हैं घर में पनीर पड़ावा था तो सोचा कि चलो पनीर बाबी की उतिक्का बनाते हैं तो चले हैं हम फिर बनाते हैं पनेर बाबी के उतिका बनाने के लिए हमें चाहिए एक इक इंच के टुकड़े पनेर के एक इंच के प्यास, तमाटर, कैप्सिकम, ग्रीन चिली, एक बाल में हम दो चमाज कर्डलेंगे इसे थोड़ा सा फैंट लेंगे इस तरीके से फिर इसमें हम घर का बनाओ बाबीक्यू मसाला दालेंगे चमाच, इस बाबीक्यू मसाला बनाने का तरीका आप डिटेल में देख सकते हैं हमने अची तरीके से मिक्स कर लिए अब इसमें नमक एट करेंगे नमक आप हमस्पे जाइका एट कर सकते हैं पनीर इसमें दालेंगे और पनीर को हम 10 मिनिट तक इसमें छोड़ देंगे तक एच्छी ते किसे मेरिनेट हो जाए पनीर को अच्छी तरीके से मिक्साला लगा देंगे और 10 मिनिट के लिए से छोड़ देंगे मेरिनेट होने के लिए पनीर मेरिनेट होके रेडी है अब इनसे हम सीखु में लगाएंगे सीखु में लगाने के लिए इसके साथ हमें चाहिए प्यास के टुकडे शिल्वा मिर्श के टुकडे तमाटर के और ग्रीन चिवी अब हम सीखु करें रेडी करते है बाबी क्यों के लिए इसमें पनीर लगाते है यह लगा है इस तरह के से कर दो कर दो कर दो कर दो इससे आप कैसे भी अरेंज कर सकते हैं इसका कोई रूल नहीं है कि पहले डमाटर लगाने आए या पहले प्यास करने है इसी तरह अंसाले टिकूं को अरेंज कर लेते हैं हमने सबसी को बना के रेडी कर लिया अब इसे हम बाविक्यू करेंगे देखें गर का मसाला बनाया वा लगाया था कितने अच्छा इसमें कलर आ रहा है हम बावी को बनाने के लिए को जलाएंगे हम जलाएंगे हम जलाएंगे कर दो कर दो हम जलाएंगे बावी कर दो पर दो अजलाएंगे पर दो दो पर दो कर दो कर दो दो जो समच हो जो पहारा है कोई ले अच्छे से लाद हो चुके अब इसके हम सिखों को औरेंज करेंगे करते हैं ले अच्छे से लाद हो चुके कर दो करेंगे एकिनल रचे से लाद हैंब नेले किया से लाद हैं ले अच्छेसाँ हैं में इसके हम सिखों करेंगे जैसे इसे गूंग कोई लोप लोप रखा जैसे मजबू इतनी अच्छी आ रहे हैं जिर्के मसाले की इस बिच पे हम थोड़ा बट्रिस पे लगाते रहेंगे बिच पे इसे हम ट्विस्ट भी करते रहेंगे ताकि यह जले नहीं कर रहेंगे हैं स्था यह सेख। जैसी हूई जलेढ 되는 बट्रिस में काश के यूट्यूब पे फिसल्टी होती कि इसकी खुश्बू जा सकती। बहुत ही शानदार खुश्बूआ रही है इसकी। ऑŞ जुश्बूश्बूबूबूश्वल्च ज fragmentsे होती। काश सची कर्या साइडार रहा भीगत बारू सक्रिंवर小 माक। दुबाई का मॉसम बहुत अच्छा है आजकर इसी वज़े से मैं बाहर बैठके शाम में यह बना रही हूँ और हलकी हलकी ठंड लग रही है देखे, मैं मेल्ट करके वट्र को लेकर आई थी पर यह जम गया है इसे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि बाहर किती ठंड है करते हैं पनिर बाबी क्यों हारा रेडी है? नहीं देखें? और कुछ्पू तो भूखाती ही जा रही है इसे आप राइस, रोटी, इनान किसी के साथ भी सर्फ कर सकते हैं, पर मुझे तो बहुत लगी है, मैं ऐसे ऐसे ही खा लेगा तो बहुत मुझे कबाना हूँ अच्कर फिर बहुत अच्छा है आपके से गुर में ट्राइब और कमेट में बदाईए काईसे लगा थाइब पर वाचिंग देसे लाइकाव